हेलो हाय फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं? आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने whatsapp status को कैसे अपने फ़ोन में save करेंगे। मान के चलिए आपका फ्रेंड कोई स्टेटस लगाया है या फ़ोटो लगाया है, अगर उस फ़ोटो को आप अपनी गैलरी में save करना चाहते हैं तो कैसे save करेंगे, काफ़ी आसान सा तरीका मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। उसके लिए सिंपल सा फंडा है, आपको अपना whatsapp ओपन कर लेना है। तो मैं अपना whatsapp ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद में सिंपली यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको स्टेटस को, जिस भी स्टेटस को आपको देखना है उस स्टेटस को यहाँ पे देख लीजिए। मान के चलिए हम इस इस स्टेटस को प्ले किए हैं और इसको हम download करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, तो सिंपली आपको इस स्टेटस को यहाँ से पूरा फुल देख लेना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए हम पूरा फुल देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो हमारा दोनों स्टेटस देख लिए, यहाँ पे एक फ़ोटो लगा है और वहाँ पे एक वीडियो लगा है, ठीक है। तो हम दो स्टेटस देखे हैं। अगर इस दोनों स्टेटस को आपको download करना है तो कैसे करेंगे, तो सिंपली आपको यहाँ से बैक चले आना है। बैक आने के बाद में यहाँ पे आपको प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ से एक आपको ऐप्स download करना पड़ेगा। काफ़ी छोटा सा ऐप्स है और काफ़ी बढ़िया ऐप्स है। तो आपको यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको लिख देना है स्टेटस सेवर, ठीक है। तो आपको इतना लिखने के बाद में स्टेटस सेवर सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे काफ़ी सारा एप्लीकेशन आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए एक काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है जिसका रेटिंग 4.7 है। तो आपको सिंपली इसको यहाँ पे download कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं स्टेटस सेवर वीडियो डाउनलोडर, ठीक है, download. तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो सिंपली हम यहाँ से इंस्टॉल कर लेते हैं इसको, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे देखिए इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है, इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। तो इंस्टॉल होने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पे स्कैनिंग हो रहा है कि हमारे इस एप्लीकेशन में कोई वायरस तो नहीं है। तो देखिए हमारा कंप्लीट स्कैन हो चुका है। स्कैन होने के बाद में सिंपली आपको इसको ओपन पे क्लिक करके ओपन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा ओपन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको कुछ इस तरह से आ जाएगा। आपको बोल रहा है कि यहाँ पे आप किस लैंग्वेज में इस ऐप्स को चलाना चाहते हैं, तो हम इंग्लिश में चलाना चाहते हैं तो इंग्लिश पे सिलेक्ट है। और यहाँ पे ये जो सही का एरो है ये आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपका काम कंप्लीट हो चुका है। सिंपली आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है, ठीक है। तो आपको यहाँ से आपको इस जो यहाँ पे लिखा है आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप किस फोल्डर में save करना चाहते हैं यहाँ से आप फोल्डर सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। फोल्डर यहाँ पे आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे इसको अलाउ कर देना है, ठीक है।
अलाउ करने के बाद में यहाँ पे देखिए आपका अलाउ हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए हम जो फ़ोटो देखे थे स्टेटस में वो फ़ोटो यहाँ पे आ चुका है। इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में सिंपली यहाँ पे लिखा है save, save पे क्लिक करेंगे। save पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे फर्स्ट टाइम अलाउ करने का ऑप्शन आएगा, तो सिंपली आपको अलाउ कर देना है और फिर से अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद में देखिए हमारा फ़ोटो ये save हो चुका है और हमारे गैलरी में download भी हो चुका है, ठीक है। तो हम ओके पे क्लिक करते हैं और इसको हम यहाँ से बैक करते हैं और जो वीडियो देखे थे उस वीडियो को हम लोग उस वीडियो को भी हम तो हम जो वीडियो देखे थे वो वीडियो को भी save करना है। तो सिंपली ये ऐड आया है, इसको आपको देख लेना है। तो हम वेट कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए हमारा ऐड कंप्लीट हो चुका है और इसके बाद में यहाँ पे आपको कट पे क्लिक करना है और यहाँ से ऐड को कट कर देना है सिंपली, ठीक है। कट करने के बाद में सिंपली हम यहाँ से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद में यहाँ पे हम वीडियो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। वीडियो पे क्लिक करने के बाद में वहाँ पे आपको स्टेटस को पूरा देखना है, पूरा फुल स्टेटस देखेंगे उसके बाद में यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो हम वो जो वीडियो देखे थे यही वीडियो है, आप लोग को प्ले करके दिखा देता हूँ, देख सकते हैं
वो गाड़ी जो आपको हर किसी की ड्रीम लिस्ट में दिखेगी और वो गाड़ी जो हर किसी बदमाश।
यही वीडियो है। तो इसको आपको download करना है तो सिंपली यहाँ पे download पे क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद में देखिए ये हमारे गैलरी में download हो चुका है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप लोग भी अपने गैलरी में save कर सकते हैं, ठीक है। अब सिंपली हम यहाँ से बैक चलते हैं। बैक चलने के बाद में डायरेक्ट कट कर देते हैं यहाँ से और whatsapp ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद में आप चाहते हैं इसको स्टेटस लगाना तो कैसे लगाएंगे, तो अपडेट पे आएंगे और यहाँ पे हम इसको हटाते हैं और ये यहाँ से आप स्टेटस लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए ये वीडियो भी आ चुका है, फ़ोटो भी आ चुका है। तो हम इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए वीडियो आ चुका है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे स्टेटस लगा सकते हैं, ठीक है। तो किसी का भी स्टेटस आप download करके अपने स्टेटस में यूज कर सकते हैं। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। अगर हमारे इस वीडियो से आपको हेल्प मिला है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलेंगे फिर अगले वीडियो में। इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं।